ये जिन्दगी है जनाब कई रंग दिखाएगी कभी हसाएगी तो कभी रुलाएगी बस जो खामोसी से सह गया वो निखर जाएगा और जो भावनाओं में बह गया वो बिखर जाएगा जिन्दगी में टेंसन ही टेंसन है फिर भी इन लबों पर मुस्कान है क्योंकि जीना है जब हर हाल में तो मुस्कुरा कर जीने में क्या नुकसान है अरे हम तो आइना है आइना ही रहेंगे फिक्र तो वो करें जिनके सकल में कुछ और और दिल में कुछ और है तूफान आना जरूरी होता है जिन्दगी में तभी तो पता चलता है कि कौन हाथ पकड़ता है और कौन साथ छोड़ता है तकदीर बदल जाती है जब जिन्दगी का कोई मकसद होता है वरना उम्र कड़ जाती है तकदीर को इलजाम देते देते मेरी एक छोटी सी सलाह हमेशा याद रखना अपना अच्छा वक्त उसी को दिया करो जिसने आपके बुरे वक्त में आपका साथ दिया हो बस सुनना सीख लो सहना सीख जाओगे और सहना सीख लिया तो इस जमाने में रहना सीख जाओगे एक बात हमेशा ही याद रखना कि अच्छे किताब और अच्छे लोग जल्दी समझ नहीं आते ये बात बिल्कुल ही सच है कि रिगिस्तान भी हरे हो जाते हैं जब अपने साथ अपने खड़े हो जाते हैं जिन्दगी में अगर सुकून चाहते हो तो लोगों की बातों को दिल पे लगाना छोड़ दो साहब क्योंकि लवजों के भी अपने अपने जायके होते हैं इसलिए परोशने से पहले खुद भी कभी चक लिया करो कभी कभी हम गलत नहीं होते बस वो सब्द ही नहीं होते जो हमें सही साबित कर सके इसलिए समझनी है जिन्दगी तो पीछे देखो और खुश होकर जीना है तो जिन्दगी में आगे देखो